स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel study tips पर। जैसा कि थंबनेल पर आपने देखा कि हम किस सब्जेक्ट के लिए आपके सामने हाजिर हुए हैं। हम जानते हैं सेवेंथ टू टेंथ jpsc का एग्जाम 12 सितंबर को होना लगभग तय हो चुका है। तो आप अपनी तैयारी को बूस्ट कीजिए और डेली इस सीरीज को केवल ध्यान से सुन लेंगे तो jharkhand gk का टेंशन आपका खत्म हो जाएगा। jharkhand gk jpsc में कितना इंपॉर्टेंस रखता है, कितना वेटेज रखता है, आप इससे भलीभांति परिचित होंगे। इस सीरीज में हम मनीष रंजन सर के द्वारा लिखित पुस्तक झारखंड वस्तुनिष्ठ को कंप्लीट कवर करेंगे 20 दिनों में। एक दिन हम लोगों ने डे वन कर लिया है, आज हमारा सेकेंड डे है जिसमें कि हम लोग झारखंड आंदोलन से रिलेटेड संबंधित सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे मनीष रंजन सर के बुक के द्वारा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। हमारा पहला क्वेश्चन है, सदान झारखंड में कौन है? सदान झारखंड में कौन है? तो सदान झारखंड के जनजातीय मूल निवासी हैं। इसका सही जवाब ए आंसर होगा, सदान झारखंड के जनजातीय मूल निवासी हैं, जनजातीय मूल निवासी। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन क्या है। तो अगला क्वेश्चन है, प्रजातीय दृष्टि से सदान हैं आर्य, द्रविड़वंशी, आग्नेय या फिर उपयुक्त सभी। तो इसका सही जवाब है उपयुक्त सभी। जो प्रजातीय दृष्टि से सदान आर्य हैं, द्रविड़वासी, आग्नेय या फिर उपयुक्त सभी। तो इसका सही जवाब होगा उपयुक्त सभी। सदानों की धार्मिक मान्यता के अनुसार कौन सा कथन सत्य है? सदानों की धार्मिक मान्यता के अनुसार कौन सा कथन सत्य है? क्या सदान सूर्य और मनसा के उपासक हैं? क्या सदान कुल देवी देवता की पूजा नहीं करते हैं? सदान पुरोहितवाद और कर्मकांड से मुक्त हैं या फिर उपयुक्त सभी? तो इसका सही जवाब है सदान सूर्य और मनसा के उपासक हैं। सदान सूर्य और मनसा के उपासक है। सदान सूर्य और मनसा के उपासक है, आपको इसे याद रखना है। सदान समाज है। अगला क्वेश्चन है, सदान समाज है पितृसत्तात्मक, मातृसत्तात्मक, दोनों ए एवं बी एवं इनमें से कोई नहीं। तो सदान समाज है पितृसत्तात्मक। सदान समाज है पितृसत्तात्मक, ठीक है, इसको याद रखना है। सदान समाज पितृसत्तात्मक समाज है, ठीक है, पितृसत्तात्मक समाज। चेर कहाँ के शासक थे? तो चेर पलामू के शासक थे, ये आप सब भली भांति जानते होंगे, चेर पलामू के शासक थे। जमशेदपुर के टाटा आयरन एवं स्टील वर्क्स के मजदूरों ने हड़ताल कब की थी? तो जमशेदपुर के टाटा आयरन एवं स्टील वर्क्स के मजदूरों ने हड़ताल सन 1918 ईस्वी में किया था, इसको भी आप याद रखेंगे। सातवां नंबर क्वेश्चन है, सातवां नंबर क्वेश्चन है, महात्मा गांधी पहली बार झारखंड कब आए थे? तो महात्मा गांधी पहली बार झारखंड जो आए थे 4 जून 1917 को आए थे। महात्मा गांधी पहली बार झारखंड आए थे 4 जून 1917, 4 जून 1917 याद रखेंगे, इसका सही जवाब होगा 4 जून 1917। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को 3 वर्ष के लिए कहाँ नज़रबंद किया गया था? ठीक है, तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को 3 वर्ष के लिए कहाँ नज़रबंद किया गया था? तो इसका सही जवाब है रांची में। कहाँ पर? रांची में इसे नज़रबंद किया गया था? तो इसका सही जवाब है रांची। ठीक है, वहीं पर आप देखिए कि हजारीबाग जिला कमेटी कब स्थापित हुई? हजारीबाग जिला कमेटी कब स्थापित हुई? तो सन 1920 ईस्वी में हजारीबाग जिला कमेटी स्थापित हुई। सन 1920 ईस्वी में हजारीबाग जिला कमेटी स्थापित हुई। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। झारखंड में असहयोग आंदोलन का प्रमुख केंद्र था। झारखंड में असहयोग आंदोलन का प्रमुख केंद्र रांची था। झारखंड में असहयोग आंदोलन का प्रमुख केंद्र रांची था। ठीक है, रांची, इसे आप याद रखेंगे। बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस का सोलहवां अधिवेशन, बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस का सोलहवां अधिवेशन अक्टूबर 1921 में कहाँ आयोजित किया गया था? अक्टूबर 1921 में बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस का सोलहवां अधिवेशन हजारीबाग में आयोजित किया गया था। कहाँ? हजारीबाग में। आगे देखते हैं, झारखंड में हाट कर नौ देने का आंदोलन किसने चलाया था? तो झारखंड में हाट कर नौ देने का आंदोलन विष्णु माधुरी जी के द्वारा चलाया गया था। किसके द्वारा? विष्णु माधुरी जी के द्वारा, विष्णु माधुरी जी के द्वारा। अब देखिए आगे है, झारखंड में किन जिलों को, किन जिलों में 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वाधीनता दिवस मनाया गया? तो झारखंड के सभी जिलों में। ठीक है, ये आप नहीं बोल सकते हैं हजारीबाग, धनबाद, बोकारो, रांची, जमशेदपुर, खूंटी, साहिबगंज, गोड्डा, देवघर। तो झारखंड के सभी जिलों में 26 जनवरी 1930 को, 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वाधीनता दिवस मनाया गया था। जवाहर दिवस का आयोजन कब किया गया था? जवाहर दिवस का आयोजन 16 नवंबर को आयोजित किया गया था। ठीक है, जवाहर दिवस का आयोजन 16 नवंबर को आयोजित किया गया था। अब देखते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस जेल में रखा गया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को हजारीबाग जेल में रखा गया था। कहाँ पर? हजारीबाग जेल में रखा गया था। अब देखते हैं, महात्मा गांधी अंतिम बार रांची कब आए थे? महात्मा गांधी अंतिम बार रांची 1940 ईस्वी में आए थे। ठीक है, महात्मा गांधी अंतिम बार रांची 1940 ईस्वी में आए थे, इसे भी आपको याद रखना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तिरपनवां वार्षिक अधिवेशन कहाँ शुरू हुआ था? ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तिरपनवां वार्षिक अधिवेशन कहाँ शुरू हुआ था? तो यह है रामगढ़ में। कहाँ पर? रामगढ़ में। कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ठीक है, तो कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन की अध्यक्षता मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी के द्वारा किया गया था। तो अगर आपसे इस तरह से भी पूछा जाता है कि झारखंड के किस जगह पर कांग्रेस का अधिवेशन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो आपको बताना है रामगढ़। कौन सा अधिवेशन हुआ था? तिरपनवां वार्षिक अधिवेशन। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी के द्वारा, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी के द्वारा। 14 अगस्त 1942 को किस जिला स्कूल के विद्यार्थियों, किस जिला स्कूल के विद्यार्थियों ने जुलूस निकालकर भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की? 14 अगस्त 1942, डेट आपको याद रखना है। 14 अगस्त 1942 को ठीक है, तो ये इसका सही जवाब होगा रांची के विद्यार्थियों द्वारा। रांची के विद्यार्थियों द्वारा विद्यार्थियों ने जुलूस निकालकर 14 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की थी। हमारा अगला क्वेश्चन है, 1913 ईस्वी में किसके नेतृत्व में मानगढ़ आदिवासी आंदोलन शुरू हुआ? ठीक है, 1913 ईस्वी में किसके नेतृत्व में मानगढ़ आदिवासी आंदोलन शुरू हुआ था? तो इसका सही जवाब है नायक गुरु। 1913 ईस्वी में मानगढ़ आदिवासी आंदोलन शुरू हुआ था, ये भी एक क्वेश्चन बन जाएगा। और ये इसकी ये किसके नेतृत्व में हुआ था? तो नायक गुरु के। हजारीबाग का जतीन बाघा किसे कहा जाने लगा था? हजारीबाग का जतीन बाघा, ठीक है, राम विनोद सिंह को कहा जाने लगा था। राम विनोद सिंह, ये है राम विनोद सिंह, और ये हजारीबाग का जतीन बाघा कहलाने लगे थे, जतीन बाघा। अब आगे देखते हैं, तिलका मांझी ने किसको अपने तीर का लक्ष्य बनाकर मार डाला था? ठीक है, तो तिलका मांझी ने किसको अपना तीर का लक्ष्य बनाकर मार डाला था? तो ये है क्लीवलैंड, क्लीवलैंड, ठीक है, क्लीवलैंड को तिलका मांझी ने मार डाला था। तिलका मांझी को अंग्रेजों द्वारा किस वर्ष गिरफ्तार किया गया? तो तिलका मांझी को अंग्रेजों द्वारा 1785 में गिरफ्तार किया गया था। 1785 ईस्वी में तिलका मांझी को गिरफ्तार किया गया था। तिलका मांझी को अंग्रेजों द्वारा फांसी कहाँ दी गई थी? तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है, भागलपुर में। ठीक है, तिलका मांझी को अंग्रेजों द्वारा फांसी कहाँ दी गई थी? भागलपुर में। बिरसा मुंडा का जन्म कहाँ हुआ था? बिरसा मुंडा का जन्म कहाँ हुआ था? तो बिरसा मुंडा, सॉरी, बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? ठीक है, तो बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था 15 नवंबर 1875 को। 15 नवंबर 1875, याद रखेंगे, 15 नवंबर 1875 को बिरसा मुंडा जी का जन्म हुआ था। ठीक है, अंग्रेज सरकार ने बिरसा की गिरफ्तारी पर कितने रुपये का इनाम रखा था? तो अंग्रेज सरकार के द्वारा बिरसा की गिरफ्तारी पर 500 रुपये का इनाम रखा गया था, 500 रुपये का इनाम रखा था। अंग्रेज सरकार ने बिरसा मुंडा की मौत का कारण क्या बताया था? तो अंग्रेज सरकार ने बिरसा मुंडा की मौत का कारण हैजा बताया। अंग्रेज सरकार ने बिरसा मुंडा के मौत का कारण हैजा बताया था। बिरसा मुंडा की मृत्यु कब हुई? बिरसा मुंडा की मृत्यु 9 जून 1900 ईस्वी को हुई। 9 जून 1900 ईस्वी को बिरसा मुंडा का जन्म मृत्यु हो गया। ठीक है, बिरसा मुंडा जी का मृत्यु, जिसे भगवान का भी उपाधि दिया गया है झारखंड में। ठीक है, भगवान का उपाधि दिया गया, भगवान बिरसा मुंडा, और इनकी मृत्यु हो गई 9 जून 1900 ईस्वी में। ठीक है, अब है आगे कि बिरसा मुंडा ने, बिरसा मुंडा ने मुंडा समाज में सुधारवादी आंदोलन चलाया और किसके प्रवर्तक बने? ठीक है, तो बिरसा मुंडा ने मुंडा समाज में सुधारवादी आंदोलन चलाया और किसके प्रवर्तक बने? तो बिरसाइत के। ठीक है, जिसको आपको याद रखना है, बिरसाइत के प्रवर्तक बने और बिरसा मुंडा ने मुंडा समाज में सुधारवादी आंदोलन चलाया। झारखंड में सर्वप्रथम यूरोपियनों का आगमन कब हुआ था? ठीक है, तो झारखंड में सर्वप्रथम यूरोपियनों का आगमन सत्रह सौ उनचास ईस्वी में हुआ, सत्रह सौ उनचास ईस्वी में। अब आगे बुद्धू भगत का संबंध किस विद्रोह से था? बुद्धू भगत का संबंध कोल विद्रोह से है, ठीक है। बुद्धू भगत का संबंध कोल विद्रोह से, कोल विद्रोह बुद्धू भगत, ठीक है। इस तरह से आप याद रखेंगे, कोल विद्रोह का संबंध बुद्धू भगत से है। बुद्धू भगत को पकड़ने के लिए अंग्रेजों ने उन पर कितना इनाम रखा था? बुद्धू भगत को पकड़ने के लिए अंग्रेजों ने उन पर एक हज़ार रुपये का इनाम रखा था और बिरसा मुंडा पर पाँच सौ रुपये का। बुद्धू भगत की मृत्यु कब हुई थी? तो बुद्धू भगत की मृत्यु हुई चौदह फरवरी अठारह सौ बत्तीस ईस्वी को। चौदह फरवरी 1832 को बुद्धू भगत की मृत्यु हो गई। रानी सर्वेश्वरी को गिरफ्तार कर, रानी सर्वेश्वरी को गिरफ्तार कर किस जेल में रखा गया था? तो रानी सर्वेश्वरी को गिरफ्तार कर भागलपुर जेल में रखा गया था। कहाँ पर? भागलपुर जेल में रानी सर्वेश्वरी को गिरफ्तार कर रखा गया था। सिद्धू कानू को फांसी की सजा कब दी गई थी? सिद्धू कानू को फांसी की सजा 26 जुलाई 1856 ईस्वी में दी गई थी। सिद्धू कानू को फांसी की सजा 26 जुलाई 1856 ईस्वी को दी गई थी। तो ये आप यहाँ तक इतना याद रखेंगे। अब आगे, चांद भैरव की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो चांद भैरव की मृत्यु हुई थी बरहेट में। कहाँ पर? बरहेट, यस, ठीक है। चांद भैरव की मृत्यु हुई थी बरहेट में, ठीक है, बरहेट में। अब देखते हैं हम आगे। 30 जून 1855 को सिद्धू कानू ने कहाँ जनसभा को संबोधित किया था? 30 जून 1855, डेट याद रखेंगे, 30 जून 1855 को सिद्धू कानू ने जनसभा को संबोधित किया था। और कहाँ पर? तो इसका सही जवाब है भगनाडी में। कहाँ पर? भगनाडी, ठीक है, इसका सही जवाब है भगनाडी में। वहीं फरवरी 1856 में सिद्धू तथा कान्हू को कहाँ से गिरफ्तार किया गया? तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि सिद्धू कान्हू कब गिरफ्तार हुए? तो फरवरी 1856 में। और कहाँ से गिरफ्तार हुए? तो ऊपर बंदा से, ठीक है, कहाँ से? ऊपर बंदा। साहिबगंज के जिले में एक जगह है ऊपर बंदा, ठीक है, तो वहाँ से 1856 ईस्वी में सिद्धू कान्हू को गिरफ्तार किया गया था, ठीक है। अब देखते हैं रांची के जगन्नाथ मंदिर की स्थापना किसने की थी? तो रांची के जगन्नाथ मंदिर की स्थापना ठाकुर एनी शाह के द्वारा किया गया था। ठाकुर एनी शाह के द्वारा रांची के जगन्नाथ मंदिर की स्थापना की गई थी। ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव का जन्म कहाँ हुआ था? ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव का जन्म सतरंजी में हुआ था। कहाँ पर? सतरंजी में। याद रखेंगे, ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव का जन्म सतरंजी में हुआ था। ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? डोरंडा सैनिक विद्रोह, ठीक है, डोरंडा सैनिक विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव ने। और इसका जन्म कहाँ हुआ? तो इनका जन्म हुआ था सतरंजी में। कहाँ पर? सतरंजी में। आगे देखते हैं, ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव के सैन्य विद्रोह में इनके सहयोगी थे, इनके सहयोगी थे गणपत रॉय। कौन? गणपत राय। ये भी आपको याद रखना है। गणपत राय ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव के सैन्य विद्रोह में इनके सहयोगी थे। ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव को फांसी कब दी गई थी? तो ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव को फांसी दी गई 16 अप्रैल अठारह 16 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव को फांसी दी गई थी। इनका जन्म कहाँ हुआ? सतरंजी में। ये भी आपको याद रखना है, ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव को किस स्थान पर फांसी दी गई थी। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव को किस स्थान पर फांसी दी गई थी। तो ये इसका सही जवाब है रांची। ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव को रांची में फांसी दी गई थी। कहाँ पर? रांची में। शेख भिखारी का जन्म कब हुआ था? शेख भिखारी का जन्म हुआ था 1831 ईस्वी में। कब? 1831 ईस्वी में। आप इसे याद रखेंगे, 1831 ईस्वी में शेख भिखारी का जन्म हुआ था, शेख भिखारी। ठीक है, अब देखते हैं आगे, शेख भिखारी निम्न में किसके दीवान थे? शेख भिखारी निम्न में से किसके दीवान थे? तो शेख भिखारी उमराव सिंह के दीवान थे। किसके? उमराव सिंह के दीवान थे। ये आपको याद रखना है, उमराव सिंह के दीवान थे शेख भिखारी। वहीं पर देखते हैं शेख भिखारी को अंग्रेजों द्वारा कहाँ गिरफ्तार किया, किया गया था। ठीक है, तो शेख भिखारी को अंग्रेजों के द्वारा चटुपालू घाटी में, ठीक है, चटुपालू घाटी में, चटुपालू घाटी, चटुपालू घाटी में अंग्रेजों द्वारा शेख भिखारी को गिरफ्तार किया गया था। अब देखते हैं आगे, शेख भिखारी को अंग्रेजों द्वारा फांसी कब दी गई थी? तो शेख भिखारी को अंग्रेजों द्वारा फांसी दी गई थी 8 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को। कब? 8 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को शेख भिखारी को फांसी दी गई थी। शेख भिखारी के नेतृत्व में व्यापक पैमाने पर कहाँ विद्रोह हुआ था? तो शेख भिखारी के नेतृत्व में व्यापक पैमाने पर विद्रोह कहाँ हुआ था? कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था हजारीबाग में। कहाँ? हजारीबाग में। हजारीबाग में। कब? तो शेख भिखारी के नेतृत्व में व्यापक पैमाने पर विद्रोह हजारीबाग में हुआ था। शेख भिखारी को फांसी कब दी गई थी? 8 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को। टिकैत उमराव सिंह का जन्म किस गांव में हुआ था? टिकैत उमराव सिंह का जन्म किस गांव में हुआ था? इसको आपको याद रखना है कि टिकैत उमराव सिंह का जन्म हुआ था खटंगा गांव में। किस गांव में? खटंगा। ठीक है, शेख टिकैत उमराव सिंह का जन्म हुआ था खटंगा गांव में, खटंगा। वहीं पर देखते हैं टिकैत उमराव सिंह को फांसी कब दी गई थी? तो टिकैत उमराव सिंह को फांसी दी गई थी जनवरी अठारह सौ अट्ठावन में। जनवरी अठारह सौ अट्ठावन टिकैत उमराव सिंह को फांसी दी गई थी जनवरी अठारह सौ अट्ठावन में। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि किस विद्रोह को गंगा नारायण हंगामा भी कहा जाता है। तो गंगा नारायण हंगामा संथाल विद्रोह को कहा जाता है। याद रखेंगे, गंगा नारायण हंगामा संथाल विद्रोह को कहा जाता है, संथाल विद्रोह को। सन अठारह सौ तिरपन से छप्पन में फूलो झानो, ठीक है, फूलो झानो बहनों ने किस विद्रोह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो संथाल विद्रोह में, संथाल विद्रोह में याद रखना है, संथाल विद्रोह में मतलब फूलो झानो का संबंध ये भी पूछा जा सकता है किस विद्रोह से है? संथाल विद्रोह से। और संथाल विद्रोह को किस नाम से जाना जाता था? और गंगा नारायण हंगामा से। ठीक है, नीलांबर पीताम्बर भाइयों ने कहाँ पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था? ठीक है, तो नीलांबर पीताम्बर भाइयों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व पलामू में किया था। कल मैंने इसके बारे में चर्चा किया है झारखंड के इतिहास में। आपने अगर झारखंड के इतिहास का वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर झारखंड के इतिहास को सुन लीजिए। डेढ़ घंटे का वीडियो है, पूरा दो या तीन बार सुनकर उसे स्पीड में भी सुन लीजिए, आपका पूरा झारखंड का इतिहास रिवीजन हो जाएगा मनीष रंजन सर के बुक से। नीलांबर पीताम्बर भाइयों ने किन जनजातियों को इकट्ठा कर अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किया? तो नीलांबर पीताम्बर भाइयों ने चेरो एवं खरवार, ठीक है, चेरो एवं खरवार को इकट्ठा किया और अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह में नेतृत्व कहाँ से किया? तो वो किए थे पलामू से, ठीक है। अब देखते हैं नीलांबर पीताम्बर को किस स्थान पर फांसी दी गई थी? तो नीलांबर पीताम्बर को लेस्लीगंज में, ठीक है, लेस्लीगंज में फांसी दी गई थी। लेस्लीगंज याद रखेंगे, लेस्लीगंज में फांसी दी गई थी नीलांबर पीताम्बर को। वीर तेलंगा खड़िया का जन्म कब हुआ था? वीर तेलंगा खड़िया का जन्म हुआ था 9 फरवरी 1806 ईस्वी को। 9 फरवरी 1806 ईस्वी को वीर तेलंगा खड़िया का जन्म हुआ था 9 फरवरी 1806 ईस्वी को। अब देखते हैं वीर तेलंगा खड़िया का जन्म किस जिले में हुआ था, ठीक है, जन्म हुआ था कब, जन्म कब हुआ था इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए, तो मैंने इसके बारे में बात किया। और अब पूछ रहा है कि किस जिले में हुआ था, तो वीर तेलंगा खड़िया का जन्म हुआ था गुमला जिले में। कहाँ पर? गुमला जिले में हुआ था। वीर तेलंगा खड़िया के संगठन का क्या नाम था? वीर तेलंगा, वीर तेलंगा खड़िया के संगठन का नाम था जूड़ी पंचायत। क्या था? जूड़ी पंचायत। उसके बाद हम लोग देखते हैं वीर तेलंगा खड़िया की गोली मारकर हत्या किसने की थी? तो वीर तेलंगा खड़िया की गोली मारकर हत्या की थी बोधन सिंह ने। किसने? बोधन सिंह ने वीर तेलंगा खड़िया को गोली मारकर हत्या कर दी। वीर तेलंगा खड़िया की मृत्यु कब हुई थी? वीर तेलंगा खड़िया की मृत्यु हुई 22 अप्रैल 1880। और किसने गोली मारी? बोधन सिंह ने। यह भी आपसे पूछा जा सकता है उसकी हत्या कैसे हुई, गोली मारकर किसके द्वारा? बोधन सिंह के द्वारा। कब? 22 अप्रैल 1880 को। जतरा भगत का जन्म कब हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जतरा भगत का जन्म कब हुआ था? तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि जतरा भगत का जन्म, ये एक मिनट, ये कौन सा नंबर का क्वेश्चन है? हाँ, जतरा भगत का जन्म हुआ था 1 अक्टूबर 1888 को। 1 अक्टूबर 1888 को जतरा भगत का जन्म हुआ था। 1 अक्टूबर 1888 को। जतरा भगत ने टाना भगत आंदोलन कब प्रारंभ किया था? जतरा भगत ने टाना भगत आंदोलन अप्रैल 1914 में किया था, ठीक है। जतरा भगत ने टाना भगत आंदोलन कब प्रारंभ किया था? तो ये भी पूछा जा सकता है टाना भगत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? जतरा भगत ने, उसी के द्वारा आरंभ किया था। कब? अप्रैल 1914 में इनका जन्म हुआ था, 1 अक्टूबर 1888 को।
टाना भगत आंदोलन पर किसका प्रभाव था? टाना भगत आंदोलन पर महात्मा गांधी का प्रभाव था। महात्मा गांधी का प्रभाव था। क्या राजेंद्र प्रसाद का था? क्या जवाहरलाल नेहरू का था? क्या सुभाष चंद्र बोस का था? तो नहीं, महात्मा गांधी का प्रभाव था टाना भगत आंदोलन पर। जतरा भगत को गिरफ्तार कर किस जेल में भेजा गया था? जतरा भगत को गिरफ्तार कर किस जेल में? तो रांची जेल में भेजा गया था। कहाँ पर? रांची जेल में भेजा गया था जतरा भगत को गिरफ्तार करके। जयपाल सिंह का जन्म कब हुआ था? जयपाल सिंह का जन्म हुआ था 3 जनवरी 1903 को। 3 जनवरी 1903 को जयपाल सिंह का जन्म हुआ था। जयपाल सिंह का संबंध किस जनजाति से था? तो जयपाल सिंह का जन्म ए, संबंध था मुंडा जनजाति से। किससे? मुंडा जनजाति से। इनका जन्म कब हुआ? 3 जनवरी 1903 को। जयपाल सिंह के सांस्कृतिक गुरु कौन थे? तो जयपाल सिंह के सांस्कृतिक गुरु थे सुकरा पाहन। सुकरा पाहन, याद रखेंगे, सुकरा पाहन। जयपाल सिंह के सांस्कृतिक गुरु थे सुकरा पाहन। जयपाल सिंह को ओलंपिक के लिए भारतीय हॉकी टीम की कमान किस वर्ष दी गई? 1928 ईस्वी में। कब दी गई थी? 1928 ईस्वी में जयपाल सिंह को हॉकी के लिए, ओलंपिक के लिए भारतीय हॉकी टीम की कमान किस वर्ष दी गई थी? 1928 ईस्वी में। किस वर्ष भारतीय हॉकी टीम ने अपना पहला स्वर्ण पदक प्राप्त किया था? तो किस वर्ष भारतीय हॉकी टीम ने अपना पहला स्वर्ण पदक प्राप्त किया था? तो 1928 ईस्वी में। ठीक है, हॉकी में, हॉकी में अपना पहला स्वर्ण पदक किस वर्ष प्राप्त किया था? 1928 ईस्वी में। और इसका, इसका कैप्टन कौन था उस टाइम पर? तो कौन थे? जयपाल सिंह। कौन थे? जयपाल सिंह। और जयपाल सिंह ने, जयपाल सिंह ने किस पार्टी का गठन किया था? जयपाल सिंह ने किस पार्टी का गठन किया था? तो इसके बारे में हम आपको बता दें कि जयपाल सिंह ने छोटा नागपुर आदिवासी महासभा का गठन किया था। जयपाल सिंह ने छोटा नागपुर आदिवासी महासभा का गठन किया था। जयपाल सिंह की मृत्यु कब हुई? तो जयपाल सिंह की मृत्यु हुई थी 23 मार्च 1970 को। 23 मार्च 1970 को जयपाल सिंह की मृत्यु हो गई। जयपाल सिंह की मृत्यु 23 मार्च 1970 को हुई थी। अब देखते हैं कि 1930 से 31 में हरि बाबा आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ था? 1930 से लेकर 31 में जो हरि बाबा आंदोलन हुआ वो कहाँ प्रारंभ हुआ? तो वो हुआ था सिंहभूम में। कहाँ पर? सिंहभूम में। कहाँ? सिंहभूम में। कौन सा? हरि बाबा आंदोलन। हरि बाबा आंदोलन कब से कब तक? 1930 से 1931 तक। 1910 में किसने ढाका छात्र संघ की स्थापना की? ढाका छात्र संघ की स्थापना किसने की थी? तो ये किया था जे बर्थोलेमन ने। किसने? जे बर्थोलेमन ने। जे बर्थोलेमन ने ढाका छात्र संघ की स्थापना की थी। ढाका छात्र संघ। अब देखते हैं आगे, किस कॉलेज में ढाका छात्र संघ का गठन हुआ था? तो ये था सेंट कोलंबस में। कहाँ पर? सेंट कोलंबस कॉलेज में ढाका छात्र संघ का गठन हुआ था। और किसने किया था? जे बर्थोलेमन ने। जयपाल सिंह मुंडा आदिवासी महासभा के अध्यक्ष कब बने? जयपाल सिंह मुंडा आदिवासी महासभा के अध्यक्ष बने थे उन्नीस सौ उनचालीस में, यानी कि 1939 में जयपाल सिंह मुंडा आदिवासी महासभा के अध्यक्ष बने थे। अब हम लोग देखते हैं झारखंड के आंदोलनकारी दिवा सोरेन का जन्म कब हुआ था? दिवा सोरेन का जन्म कब हुआ था? 1820 ईस्वी में। कब हुआ था? 1820 ईस्वी में। किसुन सोरेन का जन्म कहाँ हुआ था? किसुन सोरेन का जन्म हुआ था पश्चिमी सिंहभूम में। कहाँ पर? पश्चिमी सिंहभूम में। दिवा किसुन का आपस में क्या संबंध था? दिवा किसुन का आपस में क्या संबंध था? तो दिवा किसुन का आपस में संबंध था मामा भांजा का, ठीक है, मामा भांजा का संबंध था दिवा किसुन का आपस में। दिवा किसुन के नेतृत्व में विद्रोह कब प्रारंभ हुआ? दिवा किसुन के नेतृत्व में विद्रोह प्रारंभ हुआ था 1872 ईस्वी में। तो ये भी आपको याद रखना है, 1872 ईस्वी में दिवा किसुन के नेतृत्व में विद्रोह प्रारंभ हुआ। दिवा किसुन को किस जेल में फांसी दी गई थी? दिवा किसुन को सरायकेला जेल में फांसी दी गई थी। सरायकेला जेल में दिवा किसुन को फांसी दी गई थी। रानी सर्वेश्वरी कहाँ की रानी थी? ये भी आपसे पूछा जाएगा। रानी सर्वेश्वरी कहाँ की रानी थी? तो महेशपुर की। कहाँ की? महेशपुर की रानी थी रानी सर्वेश्वरी। रानी सर्वेश्वरी ने अंग्रेज ठेकेदारों का विरोध क्यों किया था? तो रानी सर्वेश्वरी ने अंग्रेज ठेकेदारों का विरोध क्यों किया था? जंगल की कटाई के लिए। किसके लिए? जंगल की कटाई के लिए रानी सर्वेश्वरी द्वारा, रानी सर्वेश्वरी द्वारा जंगल की कटाई के विरोध में अंग्रेज ठेकेदारों का विरोध किया गया था। अब हम लोग देखते हैं आगे, रानी सर्वेश्वरी की मृत्यु कब हुई? तो रानी सर्वेश्वरी की मृत्यु हुई थी 6 मई 1807 को। 6 मई 1807 को रानी सर्वेश्वरी की मृत्यु हो गई थी। अब देखते हैं निम्न में किसका संबंध उली हातू गांव से है? तो उली हातू गांव से, उली हातू गांव से संबंध है बिरसा मुंडा जी का। किसका? बिरसा मुंडा जी का संबंध है उली हातू गांव से, ठीक है। अब देखते हैं निम्न में किसका संबंध एट के डी, ठीक है, एट के डी नाम आपको याद रखना है, एट के डी गांव से है, ठीक है। तो एट के डी गांव गया मुंडा, गया मुंडा, ठीक है, गया मुंडा का संबंध एटके डी गांव से है, एटके डी गांव से है। सिद्धू कानू का संबंध किस गांव से था? सिद्धू कानू का संबंध तिगवाडी से था। किससे? तिगवाडी से, तिगवाडी। वहीं अब देख सकते हैं नीलांबर पीताम्बर का संबंध किस गांव से था? तो नीलांबर पीताम्बर का संबंध मगदड़ी से था, मगदड़ी, ठीक है, ये भी आज याद रखेंगे, मगदड़ी। अब आगे देखते हैं कि निम्न में किसका संबंध चिंगारी नवाटोली गांव से था? चिंगारी नवाटोली गांव से संबंध था जतरा भगत का, ठीक है, जतरा भगत का, जतरा भगत। अब देखिए आगे, वीर बुद्ध भगत का संबंध किस गांव से था? तो वीर बुद्ध भगत का संबंध सिलागाई गांव से था, सिलागाई गांव। तो दोस्तों ये रहा झारखंड के आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। सारे के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हम लोगों ने देखा। मनीष रंजन सर के बुक से हम लोग ये क्वेश्चंस कर रहे हैं, कंप्लीट कवर करेंगे 20 दिनों में। आपको अगर वीडियो का कंटेंट अच्छा लग रहा है, आपको अगर सुनकर पूरा याद हो जाएगा, आप एक बार केवल इसे सुन लें। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें लोगों, अपने दोस्तों में, अपने ग्रुप्स में, और इस वीडियोज़ को शेयर करें, दोस्तों के बीच में इन वीडियोज़ को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मिलते रहें। अगर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आप स्क्रॉल करते समय आपसे मुलाकात होगी। चलिए मिलते हैं अब हम लोग नए वीडियो के साथ कल के सेशन में, डे थ्री में, नए सेशन में नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहें। एग्जाम का डेट आ चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम है, बहुत ज़्यादा आपको मेहनत करने का ज़रूरत है। आपको अधिकारी बनना है, आपको अधिकारी बनना है तो मेहनत भी बड़ी करनी होगी, मेहनत भी बड़ी करनी होगी। जय हिंद, जय भारत।